लिस्ट एक को लिस्ट दो से मिलाना है। यानी पहला limit pricing theory. Limit pricing theory को J.S.Bain ने दिया था। एक्चुअली J.S.Bain ने दो आर्टिकल लिखे थे, इससे पहले मैंने इस पर शायद बताया आपको। मैंने 1949 में इन्होंने एक आर्टिकल लिखा था और वो आर्टिकल था ओलिगोपॉली एंड एंट्री प्रिवेंशन। और 1956 में इन्होंने एक आर्टिकल लिखा था barriers to new competition. Limit pricing का मतलब ही होता है कि कुछ प्रोड्यूसर्स क्या करेंगे, मिलकर एक प्राइस तय करेंगे और उस प्राइस पर उनको होगा प्रॉफिट। क्या होगा उन्हें? प्रॉफिट होगा। लेकिन जो बाहर से इंट्रेंट आ रहे हैं इंडस्ट्री में प्रोडक्शन करने के लिए, उनको प्रॉफिट नहीं होगा। जो बाहर से इंट्रेंट आ रहे हैं उनको कहते हैं पोटेंशियल इंट्रेंट, और जो ये प्राइस तय की जाएगी इसको कहा जाता है एंट्री प्रिवेंशन प्राइस। ठीक है, तो limit pricing theory J S Bain ने दी थी। जब आप इस थ्योरी को पढ़ेंगे तो बहुत ही मज़ेदार और इंटरेस्टिंग थ्योरी है। सेलिंग कॉस्ट की अगर हम बात करें तो सेलिंग कॉस्ट को दिया था E.H. Chamberlain ने। E.H. Chamberlain ने, एडवर्ड एच चैम्बरलिन का पूरा नाम था। और इन्होंने क्या कहा था? इन्होंने कहा था selling cost is different from production cost. यानी जो एक होता है प्रोडक्शन कॉस्ट और एक होता है सेलिंग कॉस्ट। प्रोडक्शन कॉस्ट क्या होता है? यानी जो गुड्स मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट होती है, यानी प्रोडक्ट कोई है उसको बनाने में जो कॉस्ट लगेगी उसको कहेंगे हम प्रोडक्शन कॉस्ट। जबकि जो सेलिंग कॉस्ट होती है इस गुड्स की डिमांड को बढ़ाने के लिए जो हम खर्च करते हैं उसको कहते हैं सेलिंग कॉस्ट। यानी कोई गुड्स बनी और उसको हमने एडवर्टाइजमेंट किया, ठीक है, एडवर्टीजमेंट किया, उसका एडवर्टीजमेंट से क्या हुआ, उस गुड्स का डिमांड बढ़ा। तो ये जो एडवर्टीजमेंट किया ये एक्चुअली प्रोडक्शन कॉस्ट नहीं था, ये इसका सेलिंग कॉस्ट था। इसको हमने बेचने के लिए जहाँ जहाँ इसका एडवर्टीजमेंट किया, लाइक न्यूज़पेपर में, मैगजीन्स में, टेलीविज़न में, रेडियो में, जिससे क्या हुआ, इस गुड्स की डिमांड बढ़ी। एक क्वेश्चन यहाँ और पूछा जाता है कि जो ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट होती है, ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट को क्या हम सेलिंग कॉस्ट में इंक्लूड करते हैं या प्रोडक्शन कॉस्ट में इंक्लूड करते हैं? तो ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट आप समझ लीजिए, क्योंकि ये क्वेश्चन कई बार पूछा भी गया है। ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट को आप प्रोडक्शन कॉस्ट में जोड़ेंगे, ना कि सेलिंग कॉस्ट में जोड़ेंगे। ठीक है, तो बात समझ में आ रही है। यानी अगर एक शब्द में कहें तो डिमांड बढ़ाने के लिए जो कॉस्ट, कॉस्ट लगती है, यानी डिमांड को इंक्रीज करने के लिए जो कॉस्ट लगेगी उसको क्या कहेंगे हम, सेलिंग कॉस्ट कहेंगे। और डिमांड के अनुसार जो प्रोडक्शन करने में जो कॉस्ट लगेगा उसको क्या कहेंगे हम, प्रोडक्शन कॉस्ट कहेंगे। इसको किसने दिया था, E.H. Chamberlain ने दिया था। ओके, नेक्स्ट देखते हैं फिर sales maximisation model. Sales maximisation model William Baumol ने दिया था। एक्चुअली इन्होंने आइसो प्रॉफिट कर्व का इसमें भी यूज हुआ था और J.S.Bain में भी आप देखेंगे इसका आइसो प्रॉफिट कर्व का यूज। सेल्स मैक्सिमाइजेशन जो है विलियम बाउमोल ने दिया था। ठीक है, विलियम बाउमोल ने इसे 1967 में दिया था। एक शायद ये आर्टिकल था इनका, business behaviour value and growth करके, business behaviour value and growth करके इनका एक आर्टिकल था 1967 में। उसमें इन्होंने सेल्स मैक्सिमाइजेशन की थ्योरी दी थी। देखो ट्रेडिशनल थ्योरीज में क्या बात कही जाती है, ट्रेडिशनल थ्योरीज में कही जाती है कि जो फर्म है उनको क्या करना चाहिए, अपने प्रॉफिट को मैक्सिमाइज करना चाहिए। लेकिन बाउमोल आते हैं, ये बाउमोल वही है कीन्स के बाद जो आए थे, कीन्स की लिक्विडिटी प्रेफरेंस थ्योरी को सुधारा था, बाद में बॉन्ड को इंक्लूड किया था, टोबिन और बाउमोल वाले, ये वही बाउमोल है।
सेल्स मैक्सिमाइजेशन पहले क्या था, जो ट्रेडिशनल थ्योरी में क्या था, प्रॉफिट को मैक्सिमाइज करने की बात कही जाती थी। बाद में जब सेल्स ये आए, बाउमोल आए, उन्होंने कहा देखो एक एक्सेप्टेबल लेवल पर जब आपकी प्रॉफिट हो जाए उसके बाद आप केवल सेल्स को मैक्सिमाइज करिए, यानी सेल्स रेवेन्यू को मैक्सिमाइज करिए, ठीक है। और लास्ट में आता है growth maximisation model of the firm. Growth maximisation model of the firm किसने दिया था? रॉबिन्स Marris ने दिया था, यानी विलियम, इस बाउमोल के बाद Marris आए थे और Marris के बाद फिर विलियमसन आए थे। तो ये जो ग्रोथ मैक्सिमाइजेशन थ्योरी है वो रॉबिन Marris ने दी थी और रॉबिन Marris ने इसको 1963 में दी थी। और इन्होंने दो चीज़ों पर बताया था कि आपका ग्रोथ जो आप फर्म है उसके दो चीज़ों पर, दो ग्रोथ पर ध्यान दो आप। एक तो डिमांड की ग्रोथ पर देखो आप, यानी डीजी देखो या जीडी कह लो इसको, जीडी, और एक आप देखो कैपिटल सप्लाई ग्रोथ को देखो, ठीक है। इन्होंने कहा था ग्रोथ मैक्सिमाइजेशन में दो ग्रोथ पर ध्यान दो आप, एक डिमांड, डिमांड ग्रोथ को देखो, rate of rate, rate of rate growth rate of demand और growth rate of capital supply. Okay, so इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? लिमिट प्राइसिंग एक का तीन, एक का तीन यहाँ पर दो है, यानी एलिमिनेशन पद्धति लगाओ तो ये गलत ही हो जाएगा, क्योंकि मैंने पहले बता दिया, लेकिन आप एलिमिनेशन पद्धति के से अगर इसको सही करना चाहते हैं तो ये आपका एक का तीन हो जाएगा। सेलिंग कॉस्ट दो का एक हो जाएगा, तो दो का एक यानी ये ए ऑप्शन सही हो जाएगा।